This video is only education purpose.
तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में बताऊंगा भाई लोग अंदर बाहर कटपत्ता तीन पत्ती, अंदर बाहर में खींच पत्ता होता है, चमक ट्रिक होता है, काट ट्रिक होता है। तो ये सब अगर जो आप लोग जुआ खेलते हैं, ठीक है, बर्बाद हो चुके हैं, काफ़ी सारा पैसा अंदर बाहर में हार के बर्बाद हो चुके हैं। अंदर बाहर कटपत्ता, मांग पत्ता, <clears throat> ठीक है, खींच पत्ता और तीन पत्ती, जो भी गेम है, अगर जो आप काफ़ी सारा पैसा हार चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं, ठीक है दोस्तों, तो ये वीडियो एक बार जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको वशीकरण मंत्र टोटका बताऊंगा, ठीक है। और इसमें कैसे भोजपत्र, ठीक है, भोजपत्र पूजा हेतु तंत्र मंत्र सिद्ध करने का ये भोजपत्र सबसे बेहद और खतरनाक पेपर आता है दोस्तों, ठीक है। इसमें आप पूजा पाठ की तंत्र मंत्र जादू टोना कुछ भी कर सकते हैं। अगर जो आपको भोजपत्र नहीं मिल जाता है, ठीक है, तो आप पीला कागज भी ले सकते हैं, पिंक गुलाबी कागज भी ले सकते हैं, एक पेज कोई भी कागज ले सकते हैं। लेकिन अगर जो भोजपत्र मिल जाता है तो सबसे बेहतर है, ठीक है। तो चलिए भाई लोग, इस वीडियो में जैसा कि आप लोगों ने पिछले वीडियो में देखा कि कुंभ राशि वाले जितने भी व्यक्ति हैं, उस तरह अगर जो आप टोटका कर लेते हैं भाई लोग तो 100% जीतेंगे, चाहे कोई भी गेम हो। लेकिन आज का जो वीडियो है, आज का वीडियो उससे भी अलग है, शानदार ट्रिक के साथ। आज का वीडियो में मैं बताऊंगा भाई लोग, अगर जो अंदर बाहर कटपत्ती, तीन पत्ता, मांग पत्ता, कोई भी जुआ, कोई भी गेम खेलते हैं तो ये वीडियो बहुत ही पावरफुल है। लेकिन आज का जो वीडियो ये सिंह राशि वालों के लिए है। सिंह राशि वालों के बंधु, आप लोग इस वीडियो को जरूर देखिएगा, ठीक है। अगर जो आप लोग कोई भी जुआ खेलते हैं <clears throat> और काफ़ी सारा पैसा हार चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं, तो ये वीडियो जरूर देखिएगा, ठीक है। इसमें मैं बताऊंगा दोस्तों, आपका टप अंदर बाहर हो, cut patta हो, कोई भी जुआ खेलेंगे 100% जीतेंगे। चलिए देखेंगे। और सिंह राशि में कौन कौन से भाई लोग आते हैं, बहुत सारे लोग को नहीं पता है। तो जिनका नाम म यानी यम से, जिनका नाम यम से आता हो, टी से आता हो, वो सब सिंह राशि के बंदे हैं। जैसे म, मी, मे, मो, टा, टी, टू, टी। एक बार और ध्यान से सुनिए, म, मी, मे, मो, टा, टी, टू, टी, ये सब सिंह राशि के बंदे हैं, ठीक है। इंग्लिश में यम और टी आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए भाई लोग, अगर जो आप लोग कोई भी जुआ खेलते हैं तो एक बार इस वीडियो को जरूर देखिएगा। मैं पूरी गारंटी और पूरा वादा करता हूं आप लोग के साथ भाई लोग, आप लोग इस तरह घर पे कर लेते हैं ये टोटका, तो जो भी गेम खेलेंगे, जो भी जुआ खेलेंगे 100% जीतेंगे, ठीक है। चलिए, अंदर बाहर हो या खींच पत्ता हो, बंदा कहीं से एक पत्ता ही निकाल के रख देता है, जैसे ऐसे मान लीजिए, ठीक है, चौवा ना, अभी देखिएगा 100% अंदर मार के दिखाऊंगा और 100% ये अंदर आएगी, ठीक है। इसके बाद मैं बताऊंगा दोस्तों, आप भोजपत्र की मदद से देख सकते हैं चौवा की पत्ती अंदर आ चुकी है। Please subscribe my channel. तो दोस्तों आपको मैं बताऊंगा भोजपत्र की मदद से, यहाँ पे भोजपत्र का पेपर है। अगर जो आपके पास भोजपत्र नहीं है, पेपर नहीं मिल रहा है, तो आप पिंक कलर, गुलाबी कलर या फिर पीला येलो कलर का कागज लेके आप मंत्र सिद्ध कर सकते हैं। कैसे करना है सारा कुछ आज इसके वीडियो में बताऊंगा।
और भाई स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता रहूँगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि किस बंदे की राशि कौन सी है आप लोग एक एक वीडियो देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा जो भी चीज़ पूछना है, सीखना है, वो कमेंट जरूर करें। नहीं तो चलिए दोस्तों एक बार मैं और सफल कर दे रहा हूँ, ठीक है, फुर्री लगा दे रहा हूँ। जो भी पत्ता बंदा कट करता है, जो भी पत्ता हो, जो भी गड्डी हो, कोई भी ताश, कोई भी जगह, कोई भी क्लब का सीन हो, उससे मतलब नहीं होगा। जब आप एक बार सिद्ध करके उसको लेके जाएंगे दोस्तों तो 100% आप जीतेंगे। चलिए यहाँ पे बंदा कहीं से भी कट कर ले, छक्की है ना, 100% अंदर आएगी, पूरी गारंटी है भाई लोग। दोस्तों छक्की की पत्ती अंदर आ जाएगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों देख सकते हैं छक्के की पत्ती अंदर आ चुकी है। जो भी पत्ती मेरे भक्तों आप कहेंगे वो पत्ती मैं निकालूंगा और अंदर ही मार के दिखाऊंगा। अभी आप लोग वीडियो को स्किप नहीं करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा। अभी मैं आपको तरीका बताऊंगा इस विधि को, इस तरीके को कैसे आप कर सकते हैं, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। चलिए एक बार मैं और छोटा सा करके दिखा दे रहा हूँ फास्ट। पंजी आ गई, ठीक है, पंजी भी अंदर आ गई, देख लीजिए भाई लोग। अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ये वीडियो इंटरेस्टिंग है। साथ ही साथ ऐसा जो भी वीडियो आएगा डेली मेरा आएगा और इंटरेस्टिंग रहेगा, ठीक है। तो साथ ही साथ आप बेल आइकन प्रेस जरूर कर दीजिएगा भाई लोग। देख सकते हैं पंजी की भी पत्ती अंदर आ चुकी है। Please subscribe my channel. तो दोस्तों इस वीडियो को पहले पूरा देखिएगा, पूरा जब तक नहीं देखेंगे कुछ भी सीख नहीं पाएंगे। चलिए मैं आपको टोटका और करने की विधि बताता हूँ, ठीक है। चलिए तो दोस्तों अगर जो आप क्लब हो, कसीनो हो, गांव में कहीं भी जुआ खेलने जाते हैं तो सबसे पहले आप लोग ध्यान दीजिए, ठीक है। इस वीडियो को ध्यान से देखिए और पूरी जानकारी समझिए। देखिए दोस्तों ये होता है भोजपत्र। भोजपत्र आपको पूजा पाठ की कहीं की दुकान पे भी मिल जाएगा। अगर जो भोजपत्र नहीं मिलता है, और भोजपत्र इसी तरह का पेज कागज़ होता है, ठीक है, एक पेड़ की छाल होती है, तो आपको पीला कलर, गुलाबी कलर का ऐसे कोई भी कागज़ ले लेना है। मेरे प्यारे भक्तों यकीन मानिए जो भी जुआ खेलेंगे 100% जीतेंगे, ये मेरा पूरा पूरा गारंटी है। तो आज मैं सिंह राशि के बारे में बताऊंगा। तो सिंह राशि के जितने भी बंदे होंगे ध्यान से पहले देखेंगे। चलिए यहाँ पे मैं कुछ अक्षर और कुछ संख्याएं लिखने जा रहा हूँ, ध्यान से देख लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दो लौंग है, ठीक है, दो लौंग है, दो इलायची और एक नींबू। कैसे कैसे करना सारा कुछ मैं बताऊंगा, ध्यान से देखिएगा। तो चलिए भाई लोग यहाँ पे मैं सिंह राशि वालों की जो शुभ संकेत का ये चिन्ह है दोस्तों, शुभ नंबर होता है 8 1 6 3 5 7 4 9 2।
यहाँ पे नीचे दो जगह ओम, इधर भी ओम, इधर भी ओम, नीचे सिंह और बीच में जो भी आपका नाम है वो नाम लिखना है, ठीक है। ऊपर मैंने मंत्र लिखा है। चलिए अब ध्यान से समझिए, ऊपर का मंत्र अभी मैं बताऊंगा कैसे आपको उस मंत्र को पढ़ना है। ये लिखने के बाद आप ये नींबू लीजिएगा। सिंह राशि वालों के लिए थोड़ा सा अलग है भाई लोग, लेकिन 100% पूरी गारंटी के साथ काम करेगा, ये पूरा मेरा वादा है, ठीक है। <clears throat> ये नींबू लीजिएगा, ठीक है। नींबू पे इधर आप अपना नाम लिख लीजिएगा, एक जगह कहीं भी आप अपना नाम लिख दीजिएगा, ठीक है। नींबू पे नाम लिखने के बाद ये लौंग और इलायची, ठीक है, दोनों <clears throat> ये दो इलायची जो है दोस्तों, ठीक है, इसको आपको अपना नाम लेके, जो भी आपका नाम है, आपका जो भी नाम है, अपने सर को इस पे 7 बार घुमाना है और लास्ट में फूंक मार के यहाँ पे रख देना है, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, ये दो इलायची को अपने सर पे 7 बार घुमाना है अपना नाम लेके और फूंक मार के नीचे रख देना है। फिर आपको लौंग लेना है, 2 लौंग, ठीक है। <clears throat> जो 2 लौंग है दोस्तों उसको आपको लेना है और इसको आपको 21 बार अपने सर पे घुमाना है, 21 बार। ध्यान से समझिएगा मेरे प्यारे भक्तों, <clears throat> पूरी गारंटी के साथ आप जो भी जुआ खेलते हैं पूरी गारंटी के साथ जीतेंगे, ठीक है। ये 2 लौंग है, अपने सर पे 21 बार घुमाना है और नाम लेके इसको फूंक मार के इस यंत्र कवच पे रख देना है। रखने के बाद मेरे प्यारे भक्तों क्या करना है, आपको किसी भी दिन, लेकिन ज़्यादा बेटर रहता है रविवार, मंगलवार और शनिवार, इन 3 दिनों के बीच में आपको कहीं जो पुराना पीपल का वृक्ष हो, पीपल का पेड़ हो, ठीक है, रात में 11 से 12 के बीच में आपको पूजा करना है। पूरी गारंटी के साथ मेरे दोस्तों 100% जीतेंगे। पहले ध्यान से सुनिएगा, आपका जो गांव में हो या शहर में हो या कहीं पे हो, सबसे पुराना वृक्ष हो, ठीक है, वो भी पीपल का, उस पीपल के नीचे आपको रात में जाना है, एक छोटा सा दीपक जलाना है, फिर आपको अगरबत्ती, कपूर, कुमकुम, हल्दी वगैरह लेके जाना है, ठीक है। और वहाँ पे बैठ के इस तरह आपको बना लेना है, पहले से बना के आप रखिएगा भोजपत्र पे या फिर पीला या पिंक पे, कोई भी पेपर पे, ठीक है दोस्तों। अब इस तरह रख के आपको एक मंत्र का उच्चारण करना है। जैसे ही दोस्तों मंत्र उच्चारण करके सिद्ध करके वापस आप लौटेंगे ना, सुबह होते ही ऐसा चमत्कार होगा कि सिंह राशि वालों आप लोग हैरान हो जाएंगे, ठीक है। एक बार जरूर आजमा के देखिएगा। चलिए अब मैं बताता हूँ, जब आप उस ब्रिज के नीचे बैठिएगा, दीपक जलाइएगा, ठीक है, फिर अगरबत्ती कपूर जला के आप बैठ जाइएगा। अब यहाँ पे ये सब नीचे रख दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए मंत्र है, देखिए जितने भी राशियां हैं सबके लिए अलग अलग संख्याएं हैं, अलग अलग तरह के टोटके, अलग अलग तरह के मंत्र हैं, लेकिन आपको ये सब करना है। अगर जो भी बंदा या भाई लोग नहीं कर पाएगा वो मुझे आर्डर करेंगे तो मैं यहाँ से रेडी करके भेजूंगा, ठीक है।
अब देखिए इसमें क्या है, ओम ह्रीम ह्रीम सूर्याय नमः। मेरे प्यारे भक्तों, ये संस्कृत शब्द का मंत्र है। मंत्र जो होता है संस्कृत भाषा में लिखी जाती है, ठीक है। तो जो भाई लोग अगर जो बना लेते हैं, रेडी कर लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो जो भाई लोग नहीं रेडी कर पाएंगे वो ऑर्डर करेंगे तो मैं यहाँ से रेडी करके भेजूंगा। आपका जो भी एड्रेस रहेगा सामान आपके घर पे जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे देखिए आपके नाम से सिद्ध करके एक लॉकेट भी बनता है, आप लॉकेट भी बनवा सकते हैं। इसको भी आप ताबीज गले में पहन सकते हैं, पर्स में रख सकते हैं, जेब में रख सकते हैं, या काला कपड़ा में भी आप बाजू में हाथ में बांध सकते हैं। देखिए अब आपको क्या करना है, उस वृक्ष के नीचे, पीपल के नीचे आप जब दीपक जला के बैठिएगा तो एक आपको पीपल का पत्ता लेना है, ठीक है, उसी पेड़ का, और नीचे रख लेना है। उस पीपल के पत्ते पे भी आपको अपना नाम लिख देना है, साथ में सब कुछ रख देना। अब आपको ये जो मंत्र है ओम ह्रीम ह्रीम सूर्याय नमः 151 बार दोस्तों इसको करना है, 151 बार ओम ह्रीम ह्रीम सूर्याय नमः। मेरे प्यारे भक्तों, ये सिंह राशि का ऐसा ब्रह्मा का, जैसे लोग बोलते हैं ना कि ब्रह्मा का वरदान, तो उसी तरह ये ब्रह्मांड है दोस्तों कि आप <clears throat> जो भी जुआ खेलने जाइएगा 100% जीतेगा। चाहे जुआ में लॉटरी हो, सट्टे का नंबर हो, अंदर बाहर हो, कटपत्ता हो, तीन पत्ती हो, ऑफलाइन गेम हो, ऑनलाइन गेम हो, जो भी जुआ खेलेंगे आंख मूंद के खेलेंगे दोस्तों, आंख मूंद के आप जीतेंगे। हर जुआरी आपके बस में हो जाएगा, हर ताश की गड्डी आपकी गुलामी करेगी। आप जिधर चाहेंगे उधर पत्ता मारेंगे, 100% आप ही जीतेंगे। आपको कोई हारने की बात ही छोड़ दीजिए, आपसे जुएड़ी लोग खेलने से डरेंगे, ठीक है। <clears throat> चलिए अब बताते हैं मैं, ठीक है। जब आप 151 बार पूजा का मंत्र उच्चारण सिद्ध कर लीजिएगा, लास्ट में आप वहाँ से उठिएगा, फिर अगरबत्ती कपूर जला लीजिएगा। ये नींबू को वहीं पे आपको क्या करना है, ज़मीन में गाड़ देना है, या थोड़ा सा आप लोहे की कोई चीज़ लेते जाइएगा, ठीक है मेरे प्यारे भक्तों। आप पीपल के नीचे इसको अपना नाम लिख के उस नीचे ज़मीन में गाड़ दीजिएगा। और दो जो लौंग है, ठीक है, इसमें से 2 लौंग और 2 इलायची, एक उत्तर की तरफ फेंकिएगा और एक दक्षिण की तरफ, ठीक है। <clears throat> जैसे समझ लीजिए दो, एक लौंग एक इलायची दक्षिण की तरफ और एक लौंग एक इलायची उत्तर की तरफ, ठीक है मेरे प्यारे भक्तों। इधर ऐसे आप फेंक दीजिएगा और उसके बाद आप इसको ज़मीन में नीचे गाड़ दीजिएगा। जो पीपल का पत्ता होगा उसको आप वहीं पे छोड़ दीजिएगा। उसके बाद ये जो पेपर है, जो कागज़ है, इसको आप दोस्तों घर पे लाइएगा, काला कपड़ा, ताबीज जो भी है आप बांध के पहन के सो जाइएगा, रात में ही सो जाइएगा, ठीक है। और ध्यान रहे उस दिन आपको मदिरा पान सेवन मीट मांस कुछ नहीं खाना, ठीक है। फिर सुबह आप नहा धो के इसको पहन के आप जुआ खेले जाएंगे दोस्तों, ऐसा जो चमत्कार करिश्मा होगा आप सोच भी नहीं सकते, ठीक है। 100% जो भी गेम खेलेंगे आप जीतेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का हमारा वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा, पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद। और दोस्तों इसके बाद मैं जो भी राशि है एक एक राशि डेली बाय डेली आपका वीडियो बनाता रहूँगा। चलिए जय महाकाल, जय माता दी।